नमस्कार साथियों, आपका अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल सुविधा 2010 में फिर से एक बार सादर अभिनंदन। मैं हूं रविकांत भगत। आज आपको बताएंगे दीक्षा पोर्टल में दीक्षा tpd सर्टिफिकेट कैसे प्राप्त करेंगे। आपको जरूर पता होगा, युद्ध स्तर पर शिक्षक, अभिभावक तथा छात्रों का रजिस्ट्रेशन दीक्षा पोर्टल में किया जा रहा है। इसके संबंध में मेरा एक वीडियो पहले से ही बना हुआ है। मैं आशा करता हूं वीडियो देखकर आप जरूर लाभान्वित हुए होंगे और अपना आईडी बना लिए होंगे। अगर आप अभी तक आईडी नहीं बनाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाकर दीक्षा पोर्टल में शिक्षक, छात्र, अभिभावक रजिस्ट्रेशन कैसे करें, वीडियो के लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख लें, समझ लें और तुरंत आईडी बना लें। आईडी बनाने के पश्चात अगर स्टेटस पेंडिंग दिख रहा है तो घबराने की बात नहीं, जल्द ही कन्फर्म हो जाएगा। दीक्षा पोर्टल में वर्तमान tpd यानी कि teacher professional development certificate का कोर्स चल रहा है। अगर आप अभी तक सर्टिफिकेट कोर्स में भाग नहीं लिए हैं या नहीं ले पा रहे हैं तो घबराने की कोई बात नहीं। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको विस्तृत रूप से समझाएंगे कि आप किस तरह दीक्षा पोर्टल से tpd सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं। ध्यान रहे, पहले आपको दीक्षा पोर्टल में आईडी बनाना होगा। आईडी स्टेटस पेंडिंग होने की स्थिति में भी आप सर्टिफिकेट कोर्स में भाग ले सकते हैं। आपको हम प्रैक्टिकल करके बताएंगे आप किस प्रकार दीक्षा tpd सर्टिफिकेट कोर्स में भाग लेंगे। धैर्य के साथ इस वीडियो में बने रहें और शुरू से अंत तक वीडियो ध्यान से देखें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर जरूरतमंदों को शेयर कर दीजिए। अगर आप नए दर्शक हैं और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, एक बात और, सामने का बेल आइकन जरूर दबाइए क्योंकि मेरा वीडियो अपलोड होते ही आपके पास सबसे पहले पहुंचेगा और आप इसका लाभ उठा पाएंगे। आज मैं शिक्षक जगन महतो जी ने किस प्रकार यह कोर्स पूरा करके सर्टिफिकेट प्राप्त किए हैं उसी का डेमो वीडियो के रूप में प्रस्तुत करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आपको जरूर पता है, दीक्षा पोर्टल पर Diksha TPD basic course one का ऑनलाइन प्रशिक्षण शुरू हो चुका है। इस ऑनलाइन प्रशिक्षण में भाग लेने के लिए तीन लिंक दिया हुआ है। इनमें से किसी एक लिंक में क्लिक कर दीक्षा का पहला कोर्स basic course वन प्राप्त कर सकते हैं। यह लिंक है, पहला लिंक जो है J H underscore T P D, यह लिंक केवल झारखंड राज्यों के राज्य के लिए है। और दूसरा लिंक जो है basic B A S I C space C O U R S C डैश वन, ये जो दो नंबर का लिंक है ये सभी राज्यों के लिए है। और तीसरा लिंक है Z3a5z1, यह लिंक भी केवल झारखंड राज्य के लिए है। तो यह लिंक वीडियो के पिन कमेंट में दिया हुआ है, वहां से भी आप कॉपी कर सकते हैं। Diksha JHTPD basic course one के बारे में सामान्य जानकारी। Basically यह कोर्स कुल 8 भागों में बटा हुआ है। पहला भाग संख्या समझना कठिन क्यों, दूसरा भाग संख्या की शुरुआती समझ, भाग 3 में दिया हुआ है अंकों का वृक्ष, भाग 4 में है बच्चों की भाषा घर वर्सेस स्कूल, भाग 5 में है आज का शब्द, भाग 6 में है सीखने के मतलब का पड़ताल, और भाग 7 में है बातों बातों में, और अंतिम भाग यानी कि भाग 8 में है पैकेज 1 का आकलन। तो इन सभी भागों में आपको एक एक वीडियो दिया जाएगा, उस वीडियो को ध्यान से देखें, समझें और कुछ सवालों का उत्तर दें। चलिए अब देखते हैं किस प्रकार इन सब कोर्सों में भाग लेंगे और कोर्स को पूरा करेंगे। हम लोग मोबाइल के स्क्रीन पर आ गए हैं। अब हम लोग जाएंगे दीक्षा ऐप में। देख लीजिए ये दीक्षा ऐप, ये दीक्षा ऐप है। इसमें हम लोग क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे एक इंटरफेस खुल रहा है, देख लीजिए दीक्षा का। ये आगे हम लोग एक इसमें जो नीचे एकदम प्रोफाइल है, इस प्रोफाइल में हम लोग एक बार क्लिक करके लॉगिन में चले जाएंगे। देख लीजिए ये ऊपर आ गया जगन महतो, जगन महतो। अब हम लोग उसको इसी का ही एक लॉगिन करेंगे। तो इसमें देख लीजिए ये लॉगिन है, लॉगिन है, इसमें लॉगिन में हम लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही उसका आ गया लॉगिन का इंटरफेस। देख लीजिए यहाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ दो चीज़ लिखा हुआ है, email address and mobile number. अगर आप ईमेल एड्रेस से लॉगिन किए हैं तो ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर से लॉगिन किए हैं तो मोबाइल नंबर देना है, और फिर जो पासवर्ड आप क्रिएट किए हैं उसी पासवर्ड से लॉगिन करना है। अभी हम लोग क्या करेंगे, मोबाइल नंबर से इनका लॉगिन कर लेंगे। अब देखिए ये पासवर्ड देने के बाद ये लॉगिन सेक्शन है। लॉगिन सेक्शन के ब्लू बॉटम में जो है ना आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा उनका, अब देखिए उसका साइट अभी खुलने लगा है, धीरे धीरे खुल रहा है। जैसे आपका ये नेटवर्क पर देखिए welcome back Jogen Mahato, अब ये आ गया है। अब हम लोग को करना है, देख लीजिए ये प्रोफाइल में चले जाना है, नीचे जो प्रोफाइल है इस प्रोफाइल में क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कीजिएगा, अभी देख लीजिए ये जो इंटरफेस के ऊपर में जो सर्च का सिंबल है, इसमें हम लोग सर्च टाइप करेंगे। क्या टाइप करेंगे, जो हम लोग लिंक दिए थे, याद याद कीजिए कि जे एच अंडरस्कोप, सॉरी इंग्लिश में करना है, है ना, J H underscore T P D, आप तीन में से किसी एक में भी आप कर सकते हैं। इसमें करते हैं तो देखिए ये आ गया आपका, ये Diksha J H T D P basic course one इसमें आ गए हैं। अगर हम लोग इसकी जगह वो दूसरा लिंक जो है डालेंगे कि basic course वन, और हम लोग देख लीजिए यहाँ ये जो सर्च बॉटम है, इस सर्च बॉटम में हम लोग सर्च कर लेंगे तो देख लीजिए इसमें क्या दिख रहा है, हम लोग देख लेते हैं। इसमें भी बहुत सारा लिंक आ रहा है, लेकिन इसमें ध्यान देने की बात है, ये सबसे पहला जो लिंक है इस लिंक पे हम लोग क्लिक करेंगे, क्योंकि ये जे एच, जे एच का मतलब झारखंड है। इसमें दूसरा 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 स्टेट का है, ऊपर सबसे टॉप में है, यही इसी में इस लिंक है जो basic course वन का है, इसमें हम लोग जाएंगे। तो हम लोग इसके basic course वन की जगह अगर हम लोग तीसरा लिंक डाल के एक बार देखते हैं क्या है, Z three A five Z one, और फिर इसको हम लोग वही पहला जैसे ही सर्च कर लेते हैं तो क्या आ रहा है इसमें भी देख लेते हैं। इसमें भी देख लीजिए वही लिंक आएगा, ये वही लिंक है, इस लिंक में हम लोग चले जाएंगे अभी। तो इस लिंक को अगर हम लोग टच करते हैं क्या निकलेगा देख लीजिए, एक इंटरफेस खुलेगा जिसमें ये सब आ रहा है, Diksha J H T D P basic course one Jharkhand. देखिए इसमें अब your progress complete zero percent completed, इसमें संख्याएं समझना कठिन क्यों, start learning, complete course one, मतलब ये जो है यहाँ तक आपको कंप्लीट करना है ये कोर्स में। इसमें कोर्स क्या क्या दिया है सबसे पहले हम लोग उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। इसमें देखिए पहला जो दिया हुआ है भाग एक में संख्याएं समझना कठिन क्यों, इसमें है। उसके बाद दूसरा अगर देखा जाए संख्या की शुरुआती समझ, फिर अंकों का ब्रिज, बच्चों का भाषा स्कूल वर्सेस घर, उसके बाद है आज का शब्द, उसके बाद सीखने के मतलब की पड़ताल, बातों बातों में पैकेज वन का आकलन है। तो इतना सा कोर्स है, इस कोर्स मॉड्यूल को हम लोग एक एक करके अभी स्टार्ट करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे।
सबसे पहले हम लोग सर्च बार में सर्च करेंगे basic course वन या और दो लिंक में से कोई एक लिंक, और हम लोग सर्च करेंगे तो उसका जो रिजल्ट दिखेगा ये showing 77 results for basic course one. तो ये जो 77 रिजल्ट्स हैं उसमें से सबसे टफ में जो है देख लीजिए Diksha J H T D P basic course one अगर झारखंड में है तो इस लिंक पे जाना है। अगर आप झारखंड के अलावा जैसे ये महाराष्ट्र में है तो ये दूसरा, तो इस तरह से बहुत सारा लिंक है। तो हम लोग अभी फ़िलहाल सबसे ऊपर वाला जो Diksha J H T D P basic course one इसमें टच कर देंगे। टच करते ही इस तरह का एक इंटरफेस खुलेगा जिसमें ऊपर में लिखा हुआ देखिए your progress zero percent completed, यानी कि आपका अभी कोर्स शुरू नहीं हुआ है इसलिए जीरो परसेंट दिख रहा है। जैसे जैसे आप अपना कोर्स को पूरा करते जाइएगा ये बार जो है ना धीरे धीरे रेड होते जाएगा। तो सबसे पहला भाग जो है उसके नीचे लिखा हुआ है देख लीजिए भाग वन, संख्याएं समझना कठिन क्यों, और उसके नीचे एक आइकॉन दिया हुआ है वीडियो का, एक स्टार्ट लर्निंग। इसका मतलब है प्रत्येक भाग में एक एक वीडियो आएगा। इस वीडियो को आपको स्टार्ट करना है, हम आपको ये वीडियो दिखा नहीं सकते हैं इसलिए हम समझा रहे हैं। चलिए इस वीडियो को आप टच कर दीजिएगा। टच करते ही इस तरह का एक इंटरफेस खुलेगा जिसमें ऊपर में लिखा हुआ देखिए your progress zero percent completed, यानी कि आपका अभी कोर्स शुरू नहीं हुआ है इसलिए जीरो परसेंट दिख रहा है। जैसे जैसे आप अपना कोर्स को पूरा करते जाइएगा ये बार जो है ना धीरे धीरे रेड होते जाएगा। तो सबसे पहला भाग जो है उसके नीचे लिखा हुआ है देख लीजिए भाग वन, संख्याएं समझना कठिन क्यों, और उसके नीचे एक आइकॉन दिया हुआ है वीडियो का, एक स्टार्ट लर्निंग। इसका मतलब है प्रत्येक भाग में एक एक वीडियो आएगा। इस वीडियो को आपको स्टार्ट करना है, हम आपको ये वीडियो दिखा नहीं सकते हैं इसलिए हम समझा रहे हैं। चलिए इस वीडियो को आप टच कर दीजिएगा। टच करते ही वीडियो का इंटरफेस इस तरह से खुलेगा। देख लीजिए यार्ली नंबर सेंस, यानी कि भाग एक में संख्याएं समझना कठिन क्यों का वीडियो शुरू हो जाएगा। और ये वीडियो आप ध्यान से देखें और समझें। इस वीडियो में जो टास्क आपको मिलेगा उस टास्क को पूरा करना है। पूरा करते ही इस तरह का आपको स्कोर दिखेगा। देख लीजिए ऊपर में लिखा हुआ है your score is five by five, यानी कि आपको पाँच से पाँच मिला। इस परिस्थिति में अगर पाँच से तीन, दो, चार किसी भी मिलता है और आपको सेटिस्फाई नहीं है तो आप इस वीडियो को रीडू कर सकते हैं, यानी कि पुनः एक बार देख सकते हैं और उसका जो, जो आपका टास्क है उस टास्क को पूरा करके आप फाइव बाई फाइव कर सकते हैं, यानी कि कंप्लीट कर सकते हैं। और फिर आप इस वीडियो से एग्जिट हो जाइए। एग्जिट होने के बाद इस तरह से दिखेगा। देख लीजिए नीचे लिखा हुआ है your progress is five percent completed, यानी कि आप एक पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद पहले जैसा ही आपका स्क्रीन पर आ जाएगा भाग टू संख्या की शुरुआती समझ, और इसको भी जस्ट जैसे पार्ट भाग वन में आप किए थे वैसे ही ये जो वीडियो है इस वीडियो को क्लिक करके वीडियो को देख लेना है। इस वीडियो में जो भी आपको टास्क मिलेगा उस टास्क को पूरा करना है। एक बार, दो बार, तीन बार, बार बार आप देख सकते हैं और इसको जब तक कंप्लीट नहीं होता है तब तक आप रीडू करते हुए इसको कंप्लीट करना है। और फिर आपका कंप्लीट जैसे ही होगा, ये जो जहाँ फाइव परसेंट है यहाँ टेन परसेंट हो जाएगा। इस तरह से एक से लेके आपको आठ पार्ट तक यानी कि भाग आठ को कंप्लीट करना है और उसमें दिया हुआ प्रश्नों का सही जवाब देना है। अगर आप सही जवाब नहीं दे पाते हैं उसको पुनः देख के समझ के इसको पूरा करना है। सभी भागों को पूरा करने के बाद आपका देख लीजिए ये जैसे संख्या की शुरुआती समझ और राइट साइड में एक रेड बॉटम की जगह टिक मारा हुआ है, इस तरह से आपका सही सबको दिखेगा। इसका मतलब है आप पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद आपका मोबाइल की स्क्रीन पर दिखेगा, देख लीजिए you have successfully completed this course, यानी कि आप ये जो है डिजिसाथ J H T P D basic course one को आप सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं। फिर देख लीजिए कोर्स में भाग लिया वन और ये राइट साइड कॉर्नर में देख लीजिए एक रिफ्रेश का बटन है, इसमें आप रिफ्रेश कर दीजिए। रिफ्रेश करते ही आपका दिख-, दिखेगा, देखिए Diksha J H T P D basic course one और राइट साइड में देखिएगा, देखिए एक आइकॉन है आई का, ये आइकॉन में देखिए सर्टिफिकेट। आप इस आइकॉन में टच कीजिएगा तो आपको सर्टिफिकेट दिखेगा और फिर उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। साथ ही साथ आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक कॉन्ग्रेचुलेशंस मैसेज आ जाएगा। देख लीजिए मैसेज को हम लोग पढ़ लेते हैं। Congratulations, download your course certificate from your profile page. If you have a problem downloading it on the mobile, update your Diksha app. इस तरह का एक मैसेज आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल से प्राप्त होगा। जैसे कि मैसेज में कहा गया है, अगर आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं होगा तो दीक्षा ऐप को अपडेट करना है। उस स्थिति में आपको प्ले स्टोर में जाके सर्च बार में दीक्षा टाइप करना है। दीक्षा टाइप करते ही इस तरह का एक इंटरफेस खुलेगा दीक्षा का, और राइट साइड में देख लीजिए ये अपडेट लिखा हुआ है। इस अपडेट में आपको टच कर देना है। टच करते ही चंद सेकंडों में ये अपडेट हो जाएगा और एक रेड बॉटम जो है ना, देखिए ओपन आएगा। इस ओपन में टच कर देने से फिर आप वहीं पहुंच जाइएगा और अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे कि जगन महतो ने का सर्टिफिकेट डाउनलोड हो चुका है। देख लीजिए, ये आपका जगन महतो है और इस तरह का आप भी सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं। ये तो इस वीडियो के माध्यम से हम जगन महतो के द्वारा इस कोर्स में यानी कि Diksha TPD basic course one में भाग लेने से लेकर सर्टिफिकेट डाउनलोड करने तक का डेमो वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत किए। तो आप भी वीडियो को ध्यान से देखकर इस तरह का सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं। का सर्टिफिकेट डाउनलोड हो चुका है। देख लीजिए, ये आपका जगन महतो है और इस तरह का आप भी सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं। ये तो इस वीडियो के माध्यम से हम जगन महतो के द्वारा इस कोर्स में यानी कि Diksha TPD basic course one में भाग लेने से लेकर सर्टिफिकेट डाउनलोड करने तक का डेमो वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत किए। तो आप भी वीडियो को ध्यान से देखकर इस तरह का सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। आने वाले रोचक वीडियो के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।